अक्षरम उद्गीतः तद्वा एतन्मिथुनम यद्वाक्च प्राणश्च ऋक्च साम च। तो इसमें कौन कौन का जोड़ा बन गया? वाणी ऋक, प्राण साम। ऋक और साम का जोड़ा बना रहे हैं। तो वाणी क्या है? ऋक है। प्राण क्या है? साम है। ओम जो अक्षर है ये उद्गीत है, अथवा वाणी और प्राण एक जोड़ा है और ऋक और साम का दूसरा जोड़ा है। तो ऐसे इन तीनों को मिला करके वो अभिव्यक्त होगा, परमात्मा अभिव्यक्त होगा। एतत् मिथुनम ओम इति एतद् अस्मिन् अक्षरे संसृज्यते यद्वा वै मिथुनौ समागच्छत आपयत वै तौ अन्योन्य कामम। तद एतत् मिथुनम, वह यह जोड़ा, तद एतद मिथुनम ओम इति एतद अस्मिन् अक्षरे, ये जो ओम अविनाशी अक्षर है इस पद में उसी का उच्चारण करते हैं ना, तो यहाँ फिर पद लिया जाएगा। उस पद में संसृज्यते, उस पद में संसर्ग करते हैं। ये जो जोड़ा है ऋक का और साम का, ये ओंकार में फिर संसृज्यते, उसमें जुड़ते हैं। जो बोला जा रहा है वाणी से और प्राण की शक्ति से, तो ये प्राण और वाणी दोनों किस में जाके जुड़ रहे हैं? ओंकार इस अक्षर में, वही बोला जा रहा है ना, तो दोनों के माध्यम से बोला जा रहा है, प्राण और वाणी के माध्यम से। तो इसलिए कहा तद एतत् मिथुनम ओम इति एतद अस्मिन अक्षरे संसृज्यते। ये जो मिथुन है साम और ऋक का, प्राण और वाणी का, ये इस अविनाशी अक्षर ओंकार में संसृज्यते, जुड़ जाता है। यदा वै मिथुनम समागच्छत आपयत वै तौ अन्योन्य कामम। तो कह रहे हैं कि जब मिथुनौ समागच्छत, जब दो जोड़ा मिलता है, दो जोड़े मिलते हैं, मतलब दो अलग अलग जो मिलके दो प्राणी एक साथ होते हैं, आपयत मतलब वो पूर्ण करते हैं, तौ वै अन्योन्यस्य कामान, दो को मिलकर के कोई नई चीज की सृष्टि होती है, जैसे शिल्पकार और पत्थर, जब दोनों मिलेंगे तो फिर एक नई ईश्वर की या किसी भी मूर्ति का नया सृजन होगा। पर किसी नए सृजन के लिए कम से कम मिनिमम दो होने चाहिए, कोई भी नया सृजन है तो। तो एक बनाने वाला, एक बनने वाला, तो यहाँ पर वही कह रहे हैं कि ये जब मिथुन समागच्छत है, जब दो का आपस में जब मिलते हैं, तब आपयतः वो पूर्ण करते हैं और किसको पूर्ण करते हैं? अन्योन्यस्य कामान, एक दूसरे की कामना को। शिल्पकार की कामना है कि मूर्ति बनाऊँ, पत्थर की कामना है मैं मूर्ति बन जाऊँ। तो जब दोनों साथ मिलते हैं तो बन जाते हैं। बीज की कामना है कि मैं वृक्ष बनूं और किसान की कामना है कि मैं खेती करूँ तो बीज और किसान दोनों मिलेंगे तो फिर नई सृष्टि पैदा हो जाएगी। तो ऐसी सारी सृष्टि में नई उत्पत्ति करने के लिए कम से कम दो होने चाहिए, एक से नहीं होगा। आपयिता ह वै कामानां भवति य एतद एवं विद्वान अक्षरम उद्गीतम उपासते। तो कह रहे हैं आपयिता है वही कामानाम भवति, निश्चित रूप से कामानाम आपयिता भवति, कामनाओं का पूर्ण करने वाला होता है कौन? यह एतद एवं विद्वान अक्षरम। सारी कामनाओं को पूर्ण करने वाला कौन है? अक्षर अविनाशी ओम। बाकी की जो चीजें हैं वो थोड़ी थोड़ी कामनाओं की पूर्ति करने वाली होती हैं। समस्त कामनाओं की पूर्ति कौन कर सकता है? हमारी जितनी भी कामनाएँ हैं, ईश्वर। भूख की कामना है, आपको भोजन की कामना है, तो इस कामना को कौन पूरा करेगा? भोजन। इतना सोचने की क्या जरूरत है? भोजन की कामना इसको पूरी कौन कर देगा? भोजन। ज्ञान की, अक्षर ज्ञान की कामना है, उसको कौन पूरी करेगा? आचार्य, विद्वान। वस्त्र की कामना है, उसको कौन पूरी करेगा? वस्त्रकार। अन्न की कामना है, फल फूल शाक की कामना है, उसको कौन पूरा करेगा? किसान। तो ये सारी कामनाएँ एक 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 व्यक्ति एक एक कामना को पूरा कर सकता है, सब कामनाओं को पूरा नहीं कर सकता है। किसान डॉक्टर की कामना को पूरा नहीं कर सकता, डॉक्टर विद्वान की कामना को पूरा नहीं कर सकता, विद्वान माँ की कामना को पूरा नहीं कर सकता, माँ खाना बना के खिलाएगी। लेकिन ईश्वर समस्त कामनाओं को पूरा कर सकता है। आपयिता है वही कामानाम भवति एतद एवं विद्वान अक्षरम उद्गीतम उपासते। जो ये जानता हुआ इस अक्षर अविनाशी ओंकार की उपासना करता है, उसकी सब कामनाएँ पूर्ण हो जाती हैं। जो साधक ये जानता है कि मेरी सारी कामनाओं का अंत कहाँ हो सकता है? ईश्वर में, तो ऐसा सोच करके वो ईश्वर की उपासना करता है, तो फिर उसकी सारी कामनाएँ पूर्ण हो जाती हैं। सारी कामनाएँ पूर्ण हो जाती हैं मतलब कामना रहती ही नहीं है। जब तक ईश्वर नहीं मिलता है तब तक कोई सारी कामनाएँ पूरी कर नहीं सकता है। कोई ना कोई कामना तो बनी ही रहती है, कोई एक पूरी करता है, कोई दो करता है, फिर भी कुछ तो बनी ही रहती हैं। और जब सारी कामनाओं को पूरा करने वाला कोई मिल गया तब कामना नहीं रहती है। ऐसे होता है, लोक में भी होता है ऐसे। जब व्यक्ति के पास बहुत भूख लगती है, उसको बहुत उसकी इच्छाएं हैं कि मैं ये खाऊं, ऐसा पहनूं, ऐसा मकान बनाऊं, ऐसी गाड़ी में जाऊं, तब उसके पास बेचारे के कुछ है नहीं, साधन नहीं है। और जब सारे साधन उसको मिल गए, वो खा नहीं सकता है, उसको बीपी हो गया, उसको शुगर हो गया, उसको दर्द हो गया, तो उसको बेड रेस्ट बता दिया, तो अब वो उसका उपभोग नहीं कर सकता है। जब चने हुए तब दांत नहीं, और जब दांत थे तब चने नहीं, ऐसे होता है ना। जब बचपन में दांत थे तब तो चने नहीं मिले, और अब बुढ़ापे में चने मिले तब दांत नहीं है, चबाएं किससे? पहले बहुत निर्धन थे तो उपभोग की वस्तुएं नहीं थी, मन तो करता था अच्छा हम भी खाएं, जो गरीब लोग होते हैं बेचारे उनकी भी इच्छाएं होती हैं, इच्छा तो होती है पर है ही नहीं। और जब सब कुछ हो गया इस व्यक्ति के पास बहुत मेहनत करने के बाद, अब खा नहीं सकता है। अब डॉक्टर ने मना कर दिया कि दाल भी नहीं खानी, दाल का पानी पीना है केवल। तो जब हमारी बहुत बहुत कामनाएं थी तब कोई पूरा करने वाला नहीं था संसार में। अब जब सब कामनाएं पूरी करने वाला कोई मिल गया है, अब कामना ही नहीं है। ईश्वर मिल गया, उसको क्या कामना रहेगी? आपयिता है वही कामानाम भवति य एतद एवं विद्वान अक्षरम उद्गीथम उपासते। तो ये जब अक्षर ओंकार को जान लेता है कि वो सब कामनाएं पूरी करने वाला है, तो निश्चित रूप से उसकी उपासना करते हुए इसकी सब कामनाएं पूर्ण हो जाती हैं, वो सब कामनाओं को पूरा करने वाला होता है। तद्वा एतद अनुज्ञाक्षरम यद ही किंच अनुजानाति ओम इति एव तद है एषो एव समृद्धि यद अनुज्ञा समर्थयिता ह वै कामानां भवति य एतद एवं विद्वान अक्षरम उद्गीथम उपासते। तद्वा एतद अनुज्ञाक्षरम, कह रहे हैं ये जो ओंकार है यही अनुज्ञा अक्षरम, यही जैसे हम हम भी अपने यहाँ बोलते हैं ना, तो जब स्वीकृति देनी होती है, अनुज्ञा किसी की करनी होती है तो क्या बोलते हैं? ओम, ओम ही बोलते हैं ना। तद वा एतद अनुज्ञा अक्षरम यद ही किंच अनुजानाति ओम इति एव, जब कोई हम किसी चीज़ को जानते हैं तो क्या बोलते हैं? ओम। और किसी को अनुज्ञा देनी होती है, स्वीकृति देनी होती है, अनुमति देनी है, तब भी क्या बोलते हैं? ओम। कोई पूछे जी क्लास में आऊँ? तो हम बोलते हैं ओम, आओ। तो किसी को अनुमति देने के लिए भी ओम बोला जाता है। तद्वई एतद अनुज्ञा अक्षरम, ये अनुज्ञा अक्षर भी है ओम जो है, अनुमति सूचक अक्षर भी है ये। यदि ही किंच अनुजानाति, जो इस ओम को, ओंकार की इस क्वालिटी को जानता है, इस गुण को जानता है कि ये ओम क्या है, अनुज्ञा देने वाला, स्वीकृति देने वाला, इस गुण को जो जानता है, ओम इति एव तद आह, तो तब वो मनुष्य ओम ही ओम बोलता है। क्या रहस्य है इस क्वालिटी का, वो आगे बता रहे हैं। कह रहे हैं एषा एव समृद्धि यद अनुज्ञा, ये जो अनुज्ञा है ये ही क्या है, समृद्धि है, ये ही ऐश्वर्य है। मान लो किसी को क्लास में आने की अनुमति मिल गई तो क्लास का जो भी ऐश्वर्य है अर्थात विद्या, वो सारा उसको मिल जाएगा, वो क्लास में बैठ गया तो। किसी व्यक्ति को जैसे डीसी से या पीएम से, सीएम से कोई काम है और उसको अंदर आने की अनुमति मिल जाती है, तो वो व्यक्ति क्या समझता है कि काम बन गया, अब मैं अपनी सारी बात इनको बता दूँगा और मेरा काम हो जाएगा। तो ये अनुज्ञा मिलना ही क्या है, समृद्धि है। हमने कहा कि भगवान जी हमें अपने आश्रय में ले लो, प्रार्थना की हमने, और उधर से हमें अनुमति मिल गई कि ठीक है। तो ये कितना बड़ा ऐश्वर्य है, फिर तो सब कुछ ही मिल गया। यदि उधर से अनुज्ञा मिल गई तो ये बहुत बड़ी समृद्धि हमें मिल गई। तो जो साधक इस बात को जानता है कि ये ओम जो है ये अनुज्ञा सूचक अक्षर भी है, ये अनुमति का भी सूचक है, और अनुमति ही अपने आप में सबसे बड़ी समृद्धि है। तद्वा एतद अनुज्ञाक्षरम यद हि किंच अनुजानाति ओम इति एव तद् एषौ एव समृद्धि यदनुज्ञा समर्धयिता। समर्धयिता माने समृद्धि वाला। ये जो समृद्धि वाला, समृद्धि वाला कौन है? ओम। ओम मतलब ईश्वर। जब ये समृद्धि वाला किसी को अनुज्ञा दे देता है तो फिर ये उसको मतलब अनुमति मिल गई, तो ये तो सबसे बड़ी समृद्धि मिल गई ना हमें। ईश्वर ने यदि हमें स्वीकार कर लिया, उस समर्थयिता ने यदि हमें ओम कह करके स्वीकार कर लिया, तो ये हमारी सबसे बड़ी समृद्धि है। समर्थयिता है वही कामानाम भवती, यह एतद एवं विद्वान अक्षरम उद्गीतम उपासते। जो ऐसा सोच के ओंकार की इस विशेषता को ध्यान में रखते हुए, उसके ईश्वर के इस गुण को जानते हुए जो इस ओंकार की उपासना करता है कि ये ओंकार क्या है, अनुज्ञा सूचक भी है, अनुमति सूचक भी है, और अनुमति ही अपने आप में सबसे बड़ा ऐश्वर्य है, समृद्धि है। ऐसा समझ करके जो इसकी उपासना करता है तो वो समृद्धिवान बन जाता है, समृद्धि वाला बन जाता है। समर्धयिता है वही कामानाम भवती, उसकी कामनाओं का वो पूर्ण करने वाला बन जाता है जो ऐसा समझ करके इस उद्गीत की उपासना करता है। ओम यही अक्षर अनुज्ञा में भी प्रयुक्त होता है। जब किसी बात की अनुज्ञा अर्थात स्वीकृति देनी होती है तब ओम कह करके ही दी जाती है। अनुज्ञा देना, किसी बात की स्वीकृति देना, ये समृद्धि का सूचक है। जो समृद्ध है, आप्त काम है, वही अनुज्ञा देता है। इन्होंने हिंदी में थोड़ा अलग अर्थ कर दिया उसका कि जो आप्त काम है वो अनुज्ञा देता है, जो खुद समृद्ध है। और इसका दूसरा अर्थ क्या होगा कि जो उसको, ईश्वर को इस गुण वाला मान करके उपासना करता है, वो खुद क्या बन जाता है? ऐश्वर्यवान, समर्थयिता। समर्थयिता है वही कामानाम भवती, अपनी सब कामनाओं का वो पूर्ण करने वाला बन जाता है, अनुमति देने वाला बन जाता है। यह एतद एवं विद्वान अक्षरम, जो इस अक्षर को ऐसा जानता है, इस उद्गीत अक्षर को जो ऐसा जानता है वो वैसा ही बन जाता है। ये इसमें ना उपनिषदों में बहुत बार आएगा ये शब्द जो है, यह एतद एवं वेद स एवं भवति, जो उसको ऐसा जानता है वो वैसा बन जाता है। तो इससे ये भी एक बात निकल के आती है कि जो जैसा हम जानते हैं, किसी चीज को जैसा मानते हैं, जानते हैं, वैसे ही हम बन जाते हैं। अर्थात जो हमारा विचार होता है वो ही हमारा व्यक्तित्व होता है, हम वैसे ही बन जाएंगे। यदि हमने मान लिया कि मैं तो कमजोर हूं, मैं कहाँ इसको प्राप्त कर पाऊंगा, तो हमारा व्यक्तित्व कैसा बनेगा? कमजोर ही बनेगा। और यदि हमने मान लिया कि कुछ भी मनुष्य की पकड़ के बाहर नहीं है, कुछ भी चाहे कर सकता है मनुष्य, मैं भी तो एक आत्मा हूं, तो फिर इसका व्यक्तित्व वैसा ही बनेगा। इसलिए बोलते हैं ना कि विचार ही हमारा संसार है।
जैसा हमारा विचार है वैसा हमारा संसार है, वैसा हमारा व्यक्तित्व है। तो जो ऐसा जानता है वो वैसा बन जाता है। जो व्यक्ति ये जानता है कि व्यायाम करना स्वास्थ्य के लिए अच्छा है, जो ऐसा जानता है वो व्यायाम करेगा करेगा वो स्वस्थ बन जाएगा। जो ये जानता है कि बीड़ी सिगरेट आदि पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, जानता है तो वो हानिकारक का त्याग करेगा, त्याग करेगा तो उसकी हानि से बच जाएगा। तो जिसके बारे में हम जैसा जानते हैं वैसा ही हम बन जाते हैं। तेन इयं त्रयी विद्या वर्तते, ओम इति आश्रावयति, ओम इति संसति, ओम इति उद्गायति, एतद् अस्य एव अक्षरस्य अपचित्यै महिम्ना रसेन। कह रहे हैं तेन, तेन केन ओंकारेण, ये जो अक्षर ओम है इसके द्वारा, इस ओम से इयं त्रयी विद्या, ये जो चारों वेदों में जो त्रयी विद्या है, ये त्रयी विद्या भी ज्ञान कर्म उपासना या ऋक यजु साम जो त्रयी विद्या है, ये तीन त्रयी विद्या भी किससे है? ओंकार से ही है। उसके मूल में कौन है? ओंकार। तेन इयं त्रयी विद्या वर्तते, उस ओंकार से ही ये त्रयी विद्या है, उसका आश्रय ये ओंकार ही है। इसलिए ओम इति आश्रावयति, ओम इति शंसति, वो जो याग होते हैं ना, बड़े यज्ञ याग होते हैं, तो उनमें जो वो होते हैं ऋत्विक होते हैं, तो उनमें सोलह ऋत्विक होते हैं इसके सामवेद के, और उनका हेड होता है होता, हाँ, और उससे ज्यादा होते हैं यजुर्वेद के। मैंने देखा है वहां केरला में आप्तोरियम यज्ञ था वो। इसके सात आठ प्रकार हैं। पहले बड़े जैसे सोमयाग आदि है ना, वो डायरेक्ट नहीं किए जाते, उसके पहले कुछ छोटे किए जाते हैं, अग्निष्टोम आदि। तो उन वो आठ हैं, उनमें से एक है आप्तोरियम। आप्तोरियम सातवां है शायद। दर्श पूर्णमास से शुरू होते हैं ये। शुरुआत में सबसे पहले दर्श पूर्णमास करना होता है, इष्टि है वो। तो वहां पर इसका हेड होता है ऋग्वेद का होता, यजुर्वेद का अध्वर्यु और सामवेद का उद्गाता, और चौथा है ब्रह्मा। वो मौन रहता है, बोलता नहीं है, वो केवल इशारे करता है। यज्ञ में जब आदेश देना होता है उस समय आदेश देता है वो, उसके अतिरिक्त जब सब बोलेंगे तब वो बोलता नहीं है, बीच में टोकता भी नहीं है, उसको कुछ बताना है तो बाद में बताएगा। तो फिर वो सबसे पहले इसको आदेश देता है ऋग्वेद वाले को, तो जोर से बोलते हैं, बहुत जोर से बोलते हैं, ओम श्रावय, ऐसे बोलता है वो होता। फिर वो दूसरा बोलता है ओम ओम श्रावयामि, ऐसे बोलते हैं। फिर उसके बाद ऋचाएं शुरू कर देते हैं, संशति माने स्तुति करते हैं ईश्वर की पहले। फिर वो ऐसे ही आदेश देगा, जब इसकी स्तुति पूरी हो गई तो वो अध्वर्यु को बोलेगा कि अब तुम सुनाओ, तो फिर वो भी बोलेगा ओम श्रावयामि। फिर वो कर्मकांड शुरू कर देता है उन मंत्रों से, कब दूध से हवि देनी है, पुरोडाश देना है, कब किसकी हवि देनी है, वो वैसे वैसे वो करेगा। फिर सारा कर्मकांड हो गया, तब फिर वो उद्गाता को बोलेगा ओम श्रावय, फिर वो भी उत्तर देगा ओम श्रावयामि। फिर वो सामगान के मंत्रों का गान करता है, ऐसे चलता है उसमें। तो उसको ही ये कह रहे हैं, ये कह रहे हैं ओम इति आश्रावयति, ओम कहकर के ही होता जो है वो आश्रावयति, सुनाता है, स्तुति करता है। आश्रावयति ओम इति संशति, ओम कहकर के ही वो क्या करता है, संशन करता है, उपदेश देता है, स्तुति करता है। ओम इति उद्गायति, और उद्गाता भी ओम कहकर के ही सामवेद के मंत्रों का गान करता है, उद्गायति उच्चारण करता है। एतस्य एव अक्षरस्य अपचित्यै महिम्ना रसेन, तो कह रहे हैं एतस्य एव अक्षरस्य, इस ओंकार अक्षर की ही, इस उद्गीत की ही अपचित्यै पूजा के लिए महिम्ना रसेन, तो रस के साथ माने पूरे आनंद के साथ इसकी ही महिमा का वो तीनों गान कर रहे हैं, ओंकार की ही महिमा का। और बड़े इतना आनंद आता है उसको सुनते सुनते ही समाधि लग जाए। वैसे कर्मकांड की निंदा तो करते हैं, लेकिन जब उसको बहुत बिल्कुल ठीक विधि से किया जाता है ना, तो जब वो वहाँ के जो जिनको वो गान आता है, सब ऋचाओं पे गान नहीं है सामवेद की, कुछ ऋचाओं के ऊपर गान है, तो जब वो उस गान को ठीक स्वर से गाते हैं, उत्तर भारत में नहीं मिलता है वो सुनने को, दक्षिण भारत में ही मिलता है। उत्तर भारत वाले तो नकल भी करते हैं तो, तो भी वो नकल में भी फिर अकल चाहिए, तो वो नहीं बात बन पाती है। उसको सुनते हैं तो आपके सुनते सुनते समाधि लग जाएगी, इतना आनंद आता है। समझ में ना आए उसको भी आनंद आता है, जो संस्कृत पढ़ा हुआ नहीं है उसको भी आनंद आता है। तो वो पूरे ऐसे मस्त हो जाते हैं गाते गाते, इतने तेज तेज स्वर से गाते हैं। और तो उनकी श्वास फूल जाएगी मतलब यहाँ से उसकी वो नाड़ी दिखने लगेंगी और ऐसे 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 वो इशारे करते हैं ना हाथों से, अध्वर्यु आदि। तो यजुर्वेद वाले अलग उस स्टाइल में गाएँगे, ऋग्वेद वाले अलग में गाएँगे, साम वालों का गान तो फिर अलग ही होता है। तो ये ओम की महिमा बता रहे हैं कि ये सारी त्रयी विद्या भी किससे है? ओम से ही है। और ओम कहकर के ही वो जो त्रयी विद्या का गान करने वाले हैं, वो ओम कह करके ही उसको सुनाते हैं, स्तुति करते हैं, उसी से कर्मकांड करते हैं, उसी से उपासना करते हैं, उसी की महिमा से, रस से पूजा के लिए, अपचित्य माने पूजा के लिए उसी को गाते हैं। उद्गायति, आस्रावयति और संशति, ओंकार से ही करते हैं तीनों होता। तेन उभौ कुरुते यश्च एतद एवं वेद यश्च न वेद। तो कह रहे हैं तेन उस अक्षर से ही उभौ उभौ कुरुते यश्च एतद एवं वेद, जो भी कर्मकांड करते हैं वो दोनों ओंकार से ही करते हैं। वो लोग जो इसकी महिमा को जानते हैं और वो लोग जो महिमा को नहीं जानते नहीं जानते हैं वो भी ओंकार से ही उपासना करते हैं, और जो जानते हैं वो भी ओंकार से ही उपासना करते हैं। तेन उभौ कुरुत, इस ओंकार से ही दोनों अपने अपने कर्म करते हैं, माने पूजा आदि करते हैं। कौन कौन? यश्च एतद एवं वेद, जो इस अक्षर अविनाशी ओंकार को इस रूप में जानता है। किस रूप में? जो ऊपर बताया कि त्रयी विद्या का भी मूल कौन है? ओंकार है। तो इसको जो जानते हैं वो भी ओंकार का नाम लेकर के ही इसको ऐसे ही करते हैं। और यश्च न वेद, जो नहीं जानते हैं वो भी क्या करते हैं? ओम बोल के ही कोई काम शुरू करते हैं ना, ज्यादातर लोग ओम ही बोलते हैं। और जो ओम नहीं बोलते हैं तो वो उसकी भावना करके कोई दूसरा अक्षर बोलते हैं। जैसे कोई राम बोलते हैं या कोई कृष्ण बोलते हैं, तो भावना क्या होती है? वो एक जो सर्वशक्तिमान है, तो उनका राम भी दशरथ पुत्र राम नहीं होता है, वो ही होता है। तो जो जानते हैं या नहीं जानते हैं, दोनों उसी का नाम लेकर के ही कोई कार्य करते हैं। नाना तो विद्या चे अविद्या चे, कह रहे हैं विद्या अलग है और अविद्या अलग है, तो दोनों का उसी की कृपा से ही काम होता है। यदेव विद्यया करोति श्रद्धया उपनिषदा तद एव वीर्यवत्तरम भवति इति खलु एतस्य अक्षरस्य उपव्याख्यानं भवति।
कह रहे हैं देखो, करते तो दोनों उसी से ही हैं, लेकिन यदेव विद्या करोति, विद्या और अविद्या दोनों का फल अलग अलग बता रहे हैं। जो ज्ञान पूर्वक भावना पूर्वक श्रद्धा पूर्वक ऐसा करते हैं तो तद एव वीर्यवत्तरम भवति इति, वो ही ज़्यादा फलदायी होता है। जो ज्ञान पूर्वक श्रद्धा पूर्वक जो क्रिया की जाएगी वो ज़्यादा फलदायी होगी। जैसे प्राणायाम तो सभी करते हैं, कोई ठीक तरीके से करते हैं, कोई गलत करते हैं, तो थोड़ा सा लाभ तो सभी को होता है, लेकिन प्राणायाम का पूरा पूरा लाभ किसको घटित होगा? संपूर्ण। सही तरीके से। सही तरीका क्या है? प्राणायाम का पूरा पूरा लाभ उसको घटित होगा जिसने पहले पांचों यमों का अनुष्ठान कर लिया, पांचों नियमों का अनुष्ठान कर लिया और आसन सिद्ध हो गया, और अब वो भावना पूर्वक प्राणायाम कर रहा है, तब पता लगेगा तत्क्षीयते प्रकाशावरणम क्या है, उससे पहले तो नहीं पड़ेगा। तो ये यही कह रहे हैं कि वीर्यवत्तरम कौन सा होगा? जो विद्या क्रियते, जो विद्या से ज्ञान पूर्वक किया जाएगा। यदेव विद्या श्रद्धया उपनिषदा करोति तदेव वीर्यवत्तरम भवति। खलु एतस्य एव अक्षरस्य, इसलिए इस अक्षर अविनाशी ओंकार का उपव्याख्यानम भवति, इसलिए तो हम इसकी महिमा का व्याख्यान कर रहे हैं। सब उस ओंकार से ही होता है, इसलिए इसकी महिमा है ये। तो ये इसका प्रथम खंड समाप्त हो गया यहाँ पे। अब आगे इसको घटा रहे हैं, पिंड में प्राण और ब्रह्मांड में सूर्य। ओंकार में ही सब कुछ प्रतिष्ठित है, ये सब बता दिया। त्रयी विद्या उसी में प्रतिष्ठित है। सारे भूत परस्पर कौन किसका रस है, यहाँ से शुरुआत की। रस मतलब कारण, और उन रसों में भी सबसे श्रेष्ठ रस तम कौन है? ओंकार है। तो उस रस में ही सारे रस समाये हुए हैं, ये बता दिया। सारे भूत सारे प्राणी किस पे आश्रय रखते हैं? अन्न आदि के ऊपर, और वो अन्न आदि रस भी फिर जल आदि ऐसे ऐसे करके अंतिम जो रस है, अंतिम जो आश्रय है, अंतिम जो कारण है, अंतिम जो भूषण है, अंतिम जो एक स्थिति है सबकी, सबको थामने की, वो कौन है? उद्गीत, ओंकार। और फिर उस ओंकार को बताया कि ये जितना भी ज्ञान है, उपासना है, भक्ति है या कर्मकांड है, बड़े बड़े यज्ञ याग आदि भी होते हैं, उन सब का भी मूल आश्रय क्या है? ओंकार ही है। क्योंकि उसमें जितनी भी ऋचाएं हैं या जितने भी यजुर्वेद के मंत्र हैं या जितने भी साम के सामगान है, जितना भी कर्मकांड है, वो सारा भी उनका भी आश्रय क्या है? ओंकार है। और उसके अतिरिक्त भी जो कार्य किए जाते हैं, ज्ञान से या अज्ञान से, उन सब का आश्रय भी क्या है? ओंकार ही है। तो जो ज्ञानी हैं, वो तो ये जानते हुए उसका आश्रय लेकर के किसी काम को शुरू करते हैं। अज्ञानी हैं, उनको नहीं पता उसकी क्वालिटी का, लेकिन एक परंपरा से जो उन्होंने सुना है, उसका आश्रय लेकर के वो किसी काम को शुरू करते हैं। तो इन दोनों में भी जो ठीक ठीक जानने वाला है, उसको परिणाम भी क्या होगा? अधिक होगा। अधिकस्य अधिकम लाभम, अधिक का अधिक लाभ होगा। और जो कम जानता है, उसको लाभ तो होगा, लेकिन कम होगा। तो इतने इतने प्राणायाम लोगों ने करके भी और फिर उस प्राणायाम से क्या निकाला? मोटापा कम हो गया, बस उतना ही निकाला। और ऋषियों ने उससे क्या क्या निकाल लिया? उन्होंने तो बहुत बड़े रस को निकाल लिया। तो विधि आदि और ज्ञान आदि, वो सब ठीक हो तो फिर उसका पूरा पूरा लाभ होता है। तो अब इसको पिंड में और ब्रह्मांड में घटाएँगे। पिंड में प्राण ही ओंकार है और ब्रह्मांड में ये सूर्य है, क्योंकि पिंड में हमारे जीवन का आश्रय क्या है? प्राण। प्राण नहीं है तो नहीं जी सकते हैं। और ब्रह्मांड में इस सृष्टि का आश्रय क्या है? सूर्य। तो सूर्य के बिना ज़िंदा नहीं रह सकते। तो इसको कल पढ़ेंगे। अभी समय हो गया, यहीं पाठ को विराम देते हैं। ओ शांति शांति शांति। श्री गुरुभ्यो नमः।